नमस्कार, मैं हूं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के सरकारी स्कूल में बच्चों के शैक्षणिक कौशल में आई गिरावट, private school में भी टीचर बनने के लिए TET जरूरी। Patna High Court के चार अधिवक्ता बने जज, Kusheshwarsthan में एक और Tarapur में तीन प्रत्याशी ने पीछे हटाए अपने नाम। Bihar में नहीं मिला एक भी Kovid-19 पॉजिटिव। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के golgappa वाले को नीतीश सरकार देगी दो लाख रुपए का मुआवजा। जम्मू कश्मीर में एक बार फिर से आम नागरिक उग्रवादियों के निशाने पर आ गए हैं, जिसके तहत शनिवार को एक बार फिर से श्रीनगर में उग्रवादियों ने Bihar के रहने वाले युवक की जान ले ली। मिली जानकारी के अनुसार जान गंवाने वाला युवक बांका जिले के बाराहाट प्रखंड के गांव के रहने वाले अरविंद कुमार शाह है, जो कि पिछले पंद्रह साल से कश्मीर में रहकर ठेले पर golgappa बेचने का काम करता था, जिससे उसके परिवार का भरण पोषण हो रहा था। लेकिन उग्रवादियों ने बीती शाम उसकी जान ले ली, जिसके बाद सीएम नीतीश ने इस घटना को दुखद बताया है। साथ ही मुआवजे का ऐलान दो लाख रुपए के रूप में करने की घोषणा की है। Bihar के सरकारी स्कूल में बच्चों के शैक्षणिक कौशल में आई गिरावट। Kovid-19 के कारण छात्रों की पढ़ाई सबसे ज्यादा प्रभावित हुई है। ऐसे में Bihar के सरकारी स्कूल की शिक्षा व्यवस्था पहले से ही सवालों के घेरे में थी और Kovid-19 के कारण और ज्यादा प्रभावित हो गई है। ASER की रिपोर्ट के अनुसार बीते 10 साल में Bihar में प्राथमिक शिक्षा के स्तर में काफी गिरावट देखने को मिली है, जिससे सरकारी प्राथमिक विद्यालय में बच्चों के शैक्षणिक कौशल में गिरावट आई है। Annual status of education report को लेकर चिंता की बात यह है कि Bihar के लगभग नब्बे फीसदी स्कूल सरकार द्वारा चलाए जाते हैं, जिससे कि सरकारी स्कूल की घटती उत्पादकता के कारण हर साल कक्षा पाँच तक पहुंच रहे बच्चे अपने कक्षा की पुस्तकों को पढ़ना सीखने वाले छात्र की संख्या कम होती जा रही है। ASER के साल दो हज़ार अठारह की रिपोर्ट की माने तो बीते 10 साल में Bihar में प्राथमिक शिक्षा के स्तर पर काफी गिरावट आई है। private school में भी टीचर बनने के लिए TET जरूरी। Bihar में सरकारी स्कूल के शिक्षक बनने के लिए शिक्षक पात्रता यानी कि TET परीक्षा अनिवार्य परीक्षाओं में से एक मानी जाती है, लेकिन अब private school में भी टीचर बनने के लिए आपका इस परीक्षा में पास होना अनिवार्य होगा। शिक्षक पात्रता परीक्षा के अंकों के साथ इंटरव्यू की व्यवस्था लागू की जाएगी और इसके जरिए ही किसी भी private school में शिक्षकों का सिलेक्शन किया जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के अंदर केंद्र सरकार ने इस बदलाव की घोषणा की है। Bihar में भी इसे जल्द ही लागू करने की तैयारी चल रही है। मिली जानकारी के अनुसार Bihar में नीतीश सरकार नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अमली जामा पहनाने में जुट गई है। Bihar में नहीं मिला एक भी Kovid-19 पॉजिटिव। Bihar के लिए सुखद समाचार निकल करके सामने आई है, जिसके तहत जहां एक तरफ कई राज्य अभी भी Kovid-19 की चपेट में है, वहीं दूसरी तरफ Bihar एक ऐसा राज्य है जहां संक्रमितों की संख्या दिन प्रतिदिन कम होती जा रही है। बीते दिन की बात करें तो Kovid-19 की पुष्टि नहीं हुई है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में किसी भी Kovid-19 पॉजिटिव की कोई रिपोर्ट नहीं आई है। वहीं Bihar में एक्टिव मरीजों की बात करें तो उसकी संख्या फिलहाल तैंतालीस पहुंच गई है। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर छिहत्तर हजार तीन सैंपल की जांच की गई। वहीं कुल मिलाकर दो मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। Patna High Court के चार अधिवक्ता बने जज। बीते दिन राष्ट्रपति की तरफ से अनुमति मिलने के साथ ही कानून मंत्रालय ने Patna High Court में चार अधिवक्ता को जज नियुक्त कर दिया है, जिसके तहत अधिवक्ता राजेश कुमार वर्मा, संदीप कुमार, पूर्णेंदु सिंह और सत्यव्रत वर्मा Patna High Court के नए जज के तौर पर नियुक्त हो गए हैं, जिसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है। जिसके बाद अब Patna High Court में चार और नए जज नियुक्त किए जाएंगे। इससे पहले न्यायिक सेवा के दो अधिकारी को हाईकोर्ट का जज बनाया गया था। इसके साथ ही Patna High Court में विभिन्न हाईकोर्ट के तीन जजों का स्थानांतरण भी किया गया था और Patna High Court के एक जज को आंध्र प्रदेश भी भेज दिया गया था। इसके बाद Patna High Court में कुल जजों की संख्या 26 हो गई है, जबकि तिरपन कुल स्वीकृत पद है। Kusheshwarsthan में एक और Tarapur में तीन प्रत्याशियों ने पीछे हटाए अपने नाम। Bihar विधानसभा उपचुनाव में दो सीटों को लेकर स्थिति पूरी तरीके से साफ हो गई है। शनिवार को प्रत्याशियों के नाम वापस लेने की आखिरी तारीख थी। इस दौरान Kusheshwarsthan विधानसभा क्षेत्र से एक निर्दलीय प्रत्याशी विजय कुमार राम ने नाम वापस लेकर चुनावी मैदान से हटने का फैसला लिया है, जिसके बाद अब यहां से सिर्फ आठ प्रत्याशी मैदान में ही रह गए हैं। वहीं तीन प्रत्याशियों ने Tarapur से नाम वापस ले लिया है, जिसके बाद जस्टिस पार्टी के मोहम्मद जसीम, निर्दलीय संजय कुमार और धर्मेंद्र कुमार चुनावी मैदान से बाहर हो गए हैं। आपको बता दें कि शशि भूषण हजारी और मेवालाल चौधरी के गुजर जाने के बाद से Kusheshwarsthan और Tarapur सीट चुनाव तीस october को होने वाला है और दो नवंबर को मतगणना होगी, जबकि इसके लिए राजद, जदयू, कांग्रेस समेत अन्य दल के कैंडिडेट अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। Darbhanga Airport में से Makhana लेकर जल्द ही उड़ान भरेगा special cargo plane. Darbhanga airport से Makhana लेकर जल्द ही उड़ान भरेगा special cargo plane. Darbhanga airport अपने नाम कई कीर्तिमान लगातार दर्ज करते आ रहा है। इसी कड़ी में Bihar के जल संसाधन और सूचना मंत्री संजय झा ने बताया कि जल्द ही Darbhanga Airport से Makhana लेकर Special Cargo Plane उड़ान भरने वाला है। स्थानीय लोगों के लिए मिथिला का Makhana रोजगार के नए अवसर खोल रहा है। मखाने के निर्यात से Bihar और मिथिला के लोग देश के विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ाने में अपना योगदान दे सकेंगे। इतना ही नहीं, Darbhanga Airport के इस पहल से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का यह सपना कि देश और विदेश की हर थाली में बिहारी व्यंजन हो, ये भी सच होगा। इसके साथ ही उन्होंने बताया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में प्रसिद्ध को कैबिनेट की बैठक में Darbhanga Airport के लिए तीन सौ छत्तीस से अधिक की धनराशि मंजूरी कर दी गई थी। इससे अठहत्तर एकड़ भूमि का अधिग्रहण हो सकेगा। Patna High Court ने बहत्तर घंटे में ईपीएफओ को पैसा देने का जारी किया आदेश। बीते दिन Patna High Court ने ईपीएफओ को बहत्तर घंटे के भीतर वसूली गई राशि खाते में वापस करने का आदेश दिया है। इसको लेकर Patna High Court के न्यायमूर्ति मोहित कुमार शाह की एकल पीठ ने जन सुनवाई की। इसके साथ ही यह भी आदेश दिया है कि तय समय के भीतर पैसा वापस नहीं किए जाने पर अधिकारी अपने वेतन का उठाव नहीं करेंगे। इसको लेकर कोर्ट ने बैंकों को चेतावनी देते हुए कहा है कि वो इस तरह की गैर कानूनी कार्रवाई में भागीदारी न बने। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये ईपीएफओ नियोक्ता द्वारा सत्यापित दावा प्रपत्र के दिए गए विवरण के आधार पर कर्मचारियों को भुगतान करता है और इसके साथ ही भुगतान उसके व्यक्तिगत बैंक खाते में होता है। नियोक्ता की तरफ से एक ही बैंक खाते में कई कर्मचारियों के भुगतान के लिए उपयोग किया जाना धोखाधड़ी का मामला है। दिवाली और छठ में घर आने वालों की होगी कोरोना जांच। दुर्गा पूजा के समापन के साथ ही अब दिवाली और छठ की तैयारियां शुरू हो गई है। यही कारण है कि बीते दिन दूसरे प्रदेश से Bihar आने वालों को लेकर स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक का आयोजन करवाया गया था। आयोजित बैठक में सीएम नीतीश ने सभी अधिकारियों को साफ निर्देश दिया है कि दिवाली और लोक आस्था का महापर्व छठ के मौके पर Bihar आने वाले लोगों की कोरोना की जांच की जाए। साथ ही जिन लोगों ने अब तक कोरोना का टीका नहीं लगवाया है उन्हें जल्द से जल्द वैक्सीन लगाई जाए। वहीं बीते दिन आयोजित समीक्षा बैठक में स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने प्रस्तुतिकरण के माध्यम से कोरोना के साथ साथ अन्य बीमारियों को लेकर विभाग द्वारा किए जा रहे कार्यों की अद्यतन स्थिति की विस्तृत जानकारी दी है। VTR में बाघ की पहचान के लिए होगा डीएनए जांच। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में वर्चस्व की लड़ाई में एक बाघ की जान जाने के बाद दूसरे बाघ की ट्रैकिंग में वन विभाग लग गया है। इसको लेकर मानसरोवर क्षेत्र में इस बार बाघ का मल मिला है। वहीं इससे पहले घटनास्थल के पास ही बाघ के बाल मिले थे। दोनों की डीएनए जांच इंडियन वेटनरी इंस्टीट्यूट बरेली और वन्य जीव अध्ययन संस्थान देहरादून में करवाई जाएगी। क्षेत्र निदेशक एच के रॉय ने इस बात की जानकारी दी और बताया है कि दोनों की रिपोर्ट से यह पता चल सकेगा कि यह एक ही बाघ का है या अगर जांच में दोनों की रिपोर्ट एक आती है तो ये साफ हो जाएगा कि इसी बाघ के साथ वर्चस्व की लड़ाई में दूसरे की जान गई है। यहाँ पहली बार किसी बाघ के डीएनए की जांच करवाई जा रही है। हालांकि ग्रामीणों का कहना है कि अगर वन विभाग की टीम सतर्क रहती तो बाघ की जान नहीं जाती। तेज प्रताप ने कांग्रेस का साथ देने की कही बात। राजद और लालू परिवार को Tej Pratap yadav को लेकर जिस चीज का डर था आखिरकार वही सच हुआ है। Tej Pratap yadav ने पार्टी लाइन से अलग जाकर उपचुनाव के दौरान विरोधी चल रहे कांग्रेस पार्टी का समर्थन देने का ऐलान किया है, जिसके तहत Tej Pratap yadav ने Kusheshwarsthan उपचुनाव में कांग्रेस का समर्थन देने की बात की है। यानी कि जहां एक तरफ राजद दोनों सीटों पर अपने उम्मीदवार को उतार चुकी है, वैसे में एक सीट पर तो तेज प्रताप राजद के पक्ष में वोट मांगेंगे, लेकिन दूसरी सीट पर राजद के खिलाफ वोट मांगते नजर आएंगे और राजद उम्मीदवार की जगह कांग्रेस के कैंडिडेट अतिरेक कुमार के लिए चुनाव प्रचार करेंगे और उन्हें जिताने के लिए वोट की अपील करेंगे। इसको लेकर Tej Pratap yadav ने बीते दिन पत्र भी जारी किया, जिसमें उन्होंने कांग्रेस उम्मीदवार का समर्थन देने का ऐलान किया है। युवा नेताओं से कांग्रेस की बढ़ी उम्मीद। Bihar विधानसभा उपचुनाव को लेकर के तैयारियों का दौर अभी से ही शुरू हो गया है। इसी बीच चुनाव को लेकर कांग्रेस भी पूरी तरीके से तैयार है। यही कारण है कि कांग्रेस की जीत हो, इस बात को सुनिश्चित करने के लिए पार्टी ने दो युवा चेहरे यानी कि कन्हैया कुमार और हार्दिक पटेल को मैदान में उतारा है, जिसके बाद ये दोनों युवा नेता Kusheshwarsthan और Tarapur में चुनावी प्रचार करने के लिए बाईस october को Bihar आ रहे हैं। जिसके बाद कांग्रेस को यह उम्मीद है कि दोनों युवा नेता है और इसका फायदा Bihar कांग्रेस को मिलेगा। साथ ही मीरा कुमार और निखिल कुमार भी चुनाव प्रचार में आएंगे, उनके तजुर्बे का भी फायदा Bihar कांग्रेस को मिलेगा। इसके साथ ही कांग्रेस का यह भी कहना है कि हम मानते हैं कि इस बार कांग्रेस Kusheshwarsthan और Tarapur दोनों सीट पर विजय हासिल करेगी। मनोज झा ने नीतीश सरकार को बताया चंद दिनों का मेहमान। राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय प्रवक्ता और राज्यसभा सांसद मनोज झा ने उपचुनाव और Bihar की मौजूदा सरकार को लेकर बीते दिन बड़ा बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने दावा किया कि आगामी उपचुनाव जो कि Tarapur और Kusheshwarsthan सीट पर होने वाले हैं, उसके नतीजे आने के बाद Bihar की सरकार बदल जाएगी। बीते दिन मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने दावा किया कि महागठबंधन का उद्देश्य जदयू और भाजपा को शिकस्त देना था। Kusheshwarsthan और Tarapur महज दो सीटों का चुनाव नहीं है, बल्कि मौजूदा सरकार के ताबूत में आखिरी कील है। दोनों सीटों के नतीजे आने दीजिए, ताश के पत्तों की तरह ये लोग भर भरा कर गिरेंगे। सरकार तो बस टाइम पास में चल रही है, सच कहूं एक्सपायरी डेट भी क्रॉस कर चुकी है। AakashChopra ने चुनी फ्लॉप प्लेइंग इलेवन। भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज और मशहूर कमेंटेटर AakashChopra ने IPL 2021 की फ्लॉप प्लेइंग इलेवन चुनी है। इस प्लेइंग इलेवन में हार्दिक पांड्या, रविचंद्रन अश्विन और भुवनेश्वर कुमार को जगह मिली है। ये तीनों खिलाड़ी भारत की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप टीम में शामिल है। AakashChopra ने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में अपलोड वीडियो में IPL 14 में अपेक्षा के मुताबिक प्रदर्शन नहीं करने वाले खिलाड़ियों को चुना है। उन्होंने इस प्लेइंग इलेवन में लियाम लिविंगस्टोन और निकोलस पूरन को सलामी बल्लेबाज के तौर पर चुना है। लिविंगस्टोन ने पांच मैचों में बयालीस रन बनाए हैं, वहीं पूरन ने बारह मैचों में केवल पचासी रन बनाए हैं। तीसरे नंबर पर उन्होंने सुरेश रैना को चुना है। एनसीबी से आर्यन खान ने गरीबों की मदद करने की कही बात। बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान ड्रग्स केस में चल रहे हैं और आर्यन की जमानत याचिका का फैसला सुरक्षित रखा गया है। ऐसे में बीस octobe तक उन्हें जेल में ही रहना पड़ेगा। इस बीच जो खबर सामने निकल करके आई है वो ये है कि आर्यन ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अधिकारियों से कहा है कि जेल से बाहर आने के बाद वो गरीबों की मदद करेंगे। पीटीआई की एक रिपोर्ट के मुताबिक एनसीबी के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े ने अपनी टीम के साथ हाल ही में आर्यन खान की काउंसलिंग की थी। इस दौरान आर्यन ने उनसे कहा था कि जेल से बाहर निकलने के बाद वो गरीबों और कमजोरों की मदद करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में सरकारी स्कूलों की शिक्षा व्यवस्था में सुधार की जरूरत है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।